हेलो, एक बार फिर से मैं आपका स्वागत करता हूँ, वेलकम करता हूँ RHS के आपके अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल में। और फिर मैं वही onequetionseries को आगे बढ़ाते हुए क्वेश्चन नंबर सिक्स लाया हूँ। एनसीईआरटी का क्वेश्चन नंबर सिक्स है। एनसीईआरटी का क्वेश्चन नंबर सिक्स लेके आया हूँ मैं आपके सामने। तो ज़रा ध्यान दीजिएगा, गौर करिएगा, गौर फरमाइएगा, ठीक है। क्वेश्चन है आपका, how many M L of zero point one H C L are required to react completely with one gram mixture of N A two C O three and N A H C O three containing equimolar amount of the both. मतलब मेरे पास एक कोई कंटेनर है और उस कंटेनर में दोनों चीज़ें रखी हुई हैं, जिसके अंदर N A H C O three यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट भी है और इसी के अंदर N A two C O three भी रखा हुआ है। अब वो क्या किया उसने जीरो पॉइंट वन एम यानी कि मोलैरिटी के एच सी एल को जीरो पॉइंट वन एम मोलैरिटी वाले एच सी एल सॉल्यूशन को लेकर के इसके अंदर डाल दिया। और ये डालते ही चूँकि ये दोनों बेस है तो दोनों रिएक्शन करेंगे इससे, तो वो कह रहा है कि ये दोनों से जब रिएक्शन करेगा कम्प्लीटली रिएक्शन कितने एम एल चाहिए, यानी कि कितना मुझे इनका जो वॉल्यूम है जीरो पॉइंट वन एम का कितना वॉल्यूम मुझे चाहिए, ये आपको निकाल के बताना होगा। तो आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब जरा ध्यान दीजिएगा, गौर करिएगा। उसने कहा कि एक मिक्सचर है, मतलब मेरे पास ये दोनों चीज़ें लिए लिए गए होंगे, तो इसका मतलब है कि इनको कुछ न कुछ अमाउंट में लिया गया होगा। तो सपोज मैं मानता हूँ कि यहाँ पर जो मिक्सचर के अंदर अमाउंट है, मैं कह दूँगा amount of substance, amount of N A two C O three be X in mixture, मतलब इस मिक्सचर के अंदर, इन दिस मिक्सचर के अंदर आपको एक्स मैंने N A two C O three का मान लिया है, तो amount of, amount of N A H C O three क्या हो जाएगा, बोलो, वन माइनस एक्स हो जाएगा, सही है कि नहीं। मतलब अगर मैंने एक पूरा दोनों को मिला करके, क्यों मैंने वन मान, वन माइनस एक्स माना, क्योंकि वो कह रहा है कि इन दोनों को मिक्स करने के बाद एक ग्राम मेरे पास सबस्टेंस बन रहा है पूरा, यानी कि N A C O three, N A two C O three दोनों का मिक्सचर एक ग्राम लिया गया है। तो मैंने क्या कर, मैंने एक को एक्स ग्राम मान लिया तो दूसरा वन माइनस एक्स हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, आप समझ रहे होंगे क्योंकि आपने टेंथ में मैथ पढ़ा हुआ है। ओके, उसके बाद मैथ में ऐसे ही क्वेश्चन आते थे। अब आगे चलते हैं, उसके बाद में आगे है वो मेरे से बोल रहा है कि भाई अब आपको क्या करना है, सॉरी, कि अगर मैं एक काम कर लूँ कि भाई इन दोनों का, अच्छा एक और बात बोल रहा है कि नंबर ऑफ मोल्स सॉल्यूशन के अंदर इक्वल है, इन दोनों को इक्विमोलर लिया गया है, मतलब दोनों के जो नंबर ऑफ मोल्स है वो दोनों कैसे हैं, इक्वल है। मतलब ये हुआ कि अगर मैं इन दोनों के नंबर ऑफ मोल्स निकालने जाऊंगा, यानी कि मैं करूंगा number of moles of N A two C O three, we get X Y one zero six. अब ये वन जीरो सिक्स कहाँ से आया, N A two C O three का मोलर मास है, ठीक है। ये क्या है, N A two C O three का मोलर मास होता है। यहाँ बोल सकता हूँ मैं molar mass of N A two C O three, ठीक है। आप निकाल के देखेंगे तो वन जीरो सिक्स आएगा, करके देख लीजिएगा, ग्राम पर मोल हो जाता है वो। उसके बाद अगर वो मुझसे बोलता है कि भाई number of moles N A C O three के पता होना चाहिए, तो क्या होगा भाई, बोलो क्या होगा। आपने वन माइनस एक्स इसका मास हो गया, भाई मास अपॉन मोलर मास होता है, तो मास इसका N A C O three का वन माइनस एक्स हो गया और इसका एट्टी फोर मोलर मास होता है, पक्का ही आपको पता होना चाहिए अगर मैं N A S C O three का निकालूंगा तो, ठीक है। Twenty three, one twenty four, carbon twelve और सिक्सटीन इंटू थ्री, आप इनको मल्टीप्लाई, अ, ऐड करेंगे तो एट्टी फोर आएगा इसका, और इसका कितना आएगा वन जीरो सिक्स। अब वो क्या कह रहा है, ए टी क्यू कह दे, अगर मैं यहाँ से A T Q according to question कहते हैं कि इन दोनों के नंबर ऑफ मोल्स जो है वो कैसे है, इक्वल है सॉल्यूशन के अंदर। ओके, हमने क्या किया, इन दोनों के नंबर ऑफ मोल्स को इक्वल कर लिया, ठीक है। इन दोनों के नंबर ऑफ मोल्स को मैंने इक्वल कर लिया है बेटा जी, ठीक है, इक्वल कर लिया है तो क्या होगा जरा देखना। इक्वल करने के बाद मैं बोलूँगा कि भाई मेरे पास X by one zero six equal to one minus X by eighty four हो जाएगा। आप इसको सॉल्व करिए, क्रॉस मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन कीजिए, eighty four x is equal to one zero six minus one zero six x, इसका अंदर मल्टीप्लाई कर दिया मैंने। अब इसको मैं इधर ले गया, यानी कि वन नाइन्टी हो जाएंगे एक्स, ये हो जाएगा वन जीरो सिक्स, ठीक है। अब क्या किया आपने, इसको सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व करने का मतलब है एक्स की वैल्यू फाइंड करने गए तो वन जीरो सिक्स बाई कितना आएगा बेटा जी, वन नाइन्टी डिवाइड हो जाएगा। और इसको अगर मैं डिवाइड करने बैठूंगा तो डिवाइड करने के बाद ये वैल्यू आ जाएगी लमसम zero point five five eight के समथिंग। एक्स की वैल्यू इतने ग्राम, मतलब मेरे पास N A two C O three का जो अमाउंट है बेटा जी वो कितना है, फाइव फाइव एट ग्राम है। ओके, उसके बाद मैं N A S C O three का निकालूंगा तो मैं कह दूंगा कि भाई मेरे पास वन माइनस एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, one minus zero point five five eight फाइव फाइव एट, तो कितना आएगा बेटा जी बोलो, ये आएगा आपका zero point four four two, ठीक है। मेरे पास इसका ये क्या है, N A C O three की अमाउंट है, the amount of N A C O three four point four four two gram and the amount of N A two C O three, this, this is sodium carbonate का अमाउंट कितना होगा, zero point five five eight gram, okay. And then आगे जब हम चलते हैं, आगे की बात करते हैं ज़रा, है ना। आगे क्या कहता है, आगे वो मुझसे बोलता है कि मेरे पास, अ, आपको निकालना है इन दोनों का, आपको, अ, मोल्स निकालना है। तो number of moles, number of moles of N A two C O three, बोलो क्या हो जाएगा बेटा जी, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, zero point five five eight by one zero six, तो you have, you, you will got zero point zero zero, ये आ जाएगी फाइव थ्री के समथिंग, है ना, लमसम इतना चला जाएगा इसका, अ, number of moles of N A two C O three. अब आपको पता है कि दोनों के नंबर ऑफ मोल्स कैसे थे, इक्वल थे, तो ये number of moles, same number of moles किसके आ जाएंगे, number of moles of N A H C O three. N A H C O three का कितना आ जाएगा, सेम नंबर ऑफ मोल्स आएंगे, क्योंकि उसने बोला है हमसे क्वेश्चन के अंदर कि दोनों के नंबर ऑफ मोल्स कैसे है, इक्वल है। समझ में आ गई, इतना आप समझ गए होंगे। यानी कि मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा स्टेप वाइज अगर मैं बांटूं तो सबसे पहले मैंने इसको एक्स, इसका मास निकाल दिया, उसके बाद नंबर ऑफ मोल्स निकाल दिया। अब मेरा जो नेक्स्ट स्टेप हो जाएगा, मैं निकालने जाऊंगा कि एच सी एल के कितने mole, how many moles of H C L react with N A two C O three and react with N A H C O three, इनके साथ कितने मोल्स, अ, रिएक्ट कर रहे होंगे एच सी एल के। तो ये नेक्स्ट स्टेप आ गया मेरा, यानी कि ये सेकंड स्टेप था कि number of moles of N A two C O three और N A C O three के नंबर ऑफ मोल्स आपने निकाल लिए, ठीक है। अब आगे चलते हैं ज़रा, आगे चलेंगे तो आप देखेंगे मेरे पास क्या आएगा। मैं अगर रिएक्शन लिखता हूँ, मान लीजिए N A two C O three plus H C L, ठीक है, N A two C O three plus H C L, और इसको क्या बनेंगे भाई, एन ए सी एल बनेगा, और क्या बनेगा भाई, एच टू ओ बनेगा और सी ओ टू बनता है, ठीक है। लेकिन हमें सिर्फ इससे मतलब कि ये किस, कितने मोल इससे रिएक्शन कर रहे हैं। जरा अगर मैं इसको बैलेंस करूंगा तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, टू। तो मैं इस नॉर्मली इस रिएक्शन को देखूंगा, जनरली देखूंगा तो ये कितने मोल लिए गए हैं, एक मोल, क्योंकि N A two C O three की number, N A two C O three एक है और एच सी एल कितने लिए गए, दो, इसका मतलब दो मोल एच सी एल लिए गए होंगे।
तब नॉर्मली NaCl ये पूरे कम्प्लीटली रिएक्शन कर लेंगे। अगर सपोज that मैं इसके मोल्स कितने लेके चल रहा हूँ, zero point zero five three लेके चल रहा हूँ, ठीक है, zero point zero five three लेके चल रहा हूँ, तो इसका मतलब मेरे पास जो कम्प्लीटली इसके साथ रिएक्शन होगी वो कितने मोल के साथ होगी, ये हो जाएगी two into zero point zero zero five three. मतलब कहने का मतलब ये है कि मेरे पास जो moles N A two C O three के उसके डबल मोल ने रिएक्शन कर लिया है ना। तो मेरे पास क्या, आप इनका जब मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरे पास एच सी एल के मोल यानी कि moles of H C L is equal to कितने आ जाएंगे जो कम्प्लीटली रिएक्शन कर रहे होंगे इसके साथ। मतलब ये है कि ज़ीरो पॉइंट ये आ जाएगा one, sorry zero one zero six, I think इतना ही आ जाएगा, ठीक है, इतना ही आ जाएगा, हाँ देख लेना आप, ठीक। उसके बाद ये किसके साथ रिएक्शन किया है, N A two C O three के साथ। अभी हमने N H C O three तो लिया है साथ में, तो उसका भी निकाल लीजिए आप, उसके निकालने चलेंगे तो आप क्या देखेंगे, देखिए आगे चलते हैं। तो मेरे पास क्या है कि भाई N A H C O three से रिएक्शन कराएंगे आप, किसकी, एच सी एल की करा दीजिए बेटा जी, तो क्या बनेगा, ये आपने टेंथ क्लास में रिएक्शन पढ़ी हुई है, ठीक। उसके बाद H two O plus C O two, अब देखो ये एक मोल लिया गया है, बैलेंस है पूरी रिएक्शन, एक मोल लिया गया है तो ये भी एक मोल है, मतलब अगर मैंने ये zero point zero zero five three लिए होंगे तो ये भी zero point zero five three ले लेंगे, इसका मतलब दोनों के नंबर मोल सेम है। तो सॉल्यूशन जो कि हमने एक टोटल दोनों मिक्सचर लिए गए, तो टोटल मिक्सचर के अंदर मतलब मैं कह रहा हूँ टोटल जो मैं एच सी एल मिलाऊंगा, total number of moles of H C L कितना हो जाएगा बेटा जी, ये पीछे आया था zero point zero one zero six plus zero point double zero five three, इन दोनों को ऐड करने के बाद आपको मिल जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो, ये हो गया three, one five nine, one five nine, बिल्कुल वन फाइव नाइन आ जाएगा, ठीक है। ये आ गया आपके टोटल नंबर ऑफ मोल्स आ गए। मैंने फिर से एक बार बता देता हूँ मैं आपको कि सबसे पहले मैंने क्या किया इसके अंदर, पहले मैंने आपको इसके अंदर number of moles of N A two C three निकाला और N A C O three, उसके बाद इन दोनों की रिएक्शन जब मैंने कहा है तो कंप्लीटली रिएक्शन करने के बाद नंबर ऑफ मोल्स कितने यूज़ हो रहे हैं उनके हिसाब से मैंने दोनों के नंबर ऑफ मोल्स के साथ यूज़ करते हुए उनको एच सी एल का आप नंबर ऑफ मोल्स मैंने यहाँ पर निकाल के दे दिया है, ठीक है। उसके बाद जब मुझे नंबर ऑफ मोल्स आ जाते हैं तो मैं आसानी से इसका वॉल्यूम निकाल पाऊंगा, क्योंकि मुझे उसने मोलैरिटी दे रखी है। तो देखते हैं मोलैरिटी का फॉर्मूला यूज़ करते हुए हम आगे बढ़ेंगे इसके अंदर, ठीक है। क्या है नंबर ऑफ मोलैरिटी का फॉर्मूला यूज़ करते हुए आगे बढ़ते हैं तो ज़रा देखें। <clears throat> ये मेरे पास आ जाएगा, जस्ट अ मिनट, हम्म, मेरे पास क्या है, zero point one M S C L जो है, कितने इनसे, इसके कितने मोल रिएक्शन कर रहे होंगे उसके लिए लेके चल रहे हैं, है ना। देखिए हमें पता है कि भाई मोलरिटी का फॉर्मूला होता है number of moles upon volume. अच्छा, इन लीटर लेंगे तो लीटर में नहीं लेना, हमें एम एल में ही लिख लीजिएगा आप। तो लीटर में नहीं लेंगे तो ये क्या आ जाएगा, वन थाउजेंड से ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो मुझे तो वॉल्यूम निकालना है, कंप्लीटली जो रिएक्शन कर रहा है, कितने वॉल्यूम कंप्लीटली रिएक्शन कर रहा है वो निकालना है मुझे इसके अंदर। ठीक है बेटा जी, तो आप निकाल दीजिए इसके अंदर zero point, number of moles कितना आया था, zero one five nine into thousand तो है ही, और डिवाइड बाई ज़ीरो पॉइंट वन, और इसका जो आंसर आ जाएगा आप इसको सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व करने के बाद ये हो गया थ्री ज़ीरो, और आप डेफिनेटली इसका आंसर निकाल पाएंगे। निकाल लीजिएगा चाहे तो आप पॉइंट हटा दीजिए यहाँ से, ज़रा पॉइंट हटाइए इसको, ये पॉइंट हटा दीजिए, ठीक है, ये पॉइंट यहाँ आ जाएगा, यानी कि इस पॉइंट को हटाने से मीन्स मेरे पास आ गया वन फाइव नाइन, ये एम एल में आ गया मेरे पास आंसर। ठीक है, मतलब टोटल जो एम एल रिएक्शन कर रहे हैं किसी वॉल्यूम का टोटल एम एल कितना रिएक्शन कर रहा है, one five N S C L के, किसके साथ, N A two C O three के साथ। तो इतने मुझे एम एल की ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी। Thank you. आज का इतना क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, I hope. नहीं आया तो एक बार फिर से इस वीडियो को देख लीजिएगा तो अच्छी तरह से समझ में आएगा। फिर भी नहीं आएगा तो आप मुझे कमेंट में लिख दीजिएगा, तो मैं नई मेथड के थ्रू फिर आपके सामने आऊँगा। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही। अगर आप न्यू हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही हम आगे बढ़ते रहेंगे। Thank you. चलिए।